पुलिस के साथ बदमाशों की मुठभेड़ हुई। पुलिस व स्वाट टीम के साथ बदमाशों की मुठभेड़ देखने को मिली। गोकशी की घटना को अंजाम देने के लिए बदमाश जा रहे थे और बुलंदशहर में दो अलग अलग थाने की पुलिस और स्वाट टीम के साथ बदमाशों की मुठभेड़ हुई है। गोकशी की बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए जा रहे थे बदमाश और पुलिस और बदमाशों के बीच उसी वक्त मुठभेड़ हो गई। और आपको बता दें, बदमाशों को क्रॉस फायरिंग में घायल अवस्था में गिरफ्तार किया गया है और बदमाशों से अवैध असलाह, कारतूस, कार, गोकशी, औजार व एक क्विंटल नब्बे किलो अवैध प्रतिबंध मांस बरामद किया है।
बीती रात दो अलग अलग पुलिस मुठभेड़ों में कुल पाँच कुख्यात गोतस्कर गोली लगने से घायल हुए हैं क्रॉस फायरिंग में और उनकी गिरफ्तारी की गई है। उनके कब्जे से प्रतिबंधित गोमांस, गोकशी के उपकरण, तमंचे, कारतूस आदि बरामद हुए हैं। उल्लेखनीय है कि जनपद बुलंदशहर की पुलिस कुछ गोकशों के पीछे काफ़ी दिनों से प्रयास कर रही थी, उनकी गतिविधियों की मॉनिटरिंग कर रही थी। उसी क्रम में ये ज्ञात हुआ कि अरनिया के रुकनपुर जंगल में गोकश आज इकट्ठा होंगे और उस अभिसूचना पर स्वाट टीम बुलंदशहर और अरनिया थाने की पुलिस ने घेराबंदी की। घेराबंदी के दौरान दो गाड़ियों से, कारों से ये बदमाश भागे। उनमें एक कार के साथ पहली मुठभेड़ हुई जो अरनिया थाना क्षेत्र में हुई और इसमें एसेंट कार थी बदमाश के पास। रात को दो बज के पंद्रह मिनट के आसपास ये मुठभेड़ हुई है, जिसमें आत्मरक्षार्थ पुलिस द्वारा की गई फायरिंग में तीन बदमाश घायल हुए, गिरफ्तार किए गए। एक जाहिद जो अलीगढ़ का है, क्वारसी थाना क्षेत्र का, दूसरा इकराम जो बन्ना देवी थाना क्षेत्र अलीगढ़ का है, तीसरा शमशाद जो अरनिया बुलंदशहर का रहने वाला है। ये गिरफ्तार किए गए। इनके कब्जे से तीन तमंचे, काफ़ी मात्रा में जिंदा कारतूस, खोखा कारतूस और लगभग एक कुंटल के आसपास प्रतिबंधित गोमांस की बरामदगी की गई है। और दूसरी कार मौके से भागने में सफल रही। उसकी चेकिंग के लिए पूरे जनपद को बताया गया। सुबह लगभग साढ़े पाँच बजे के आसपास छतारी थाना क्षेत्र में X X four Maruti car, जिसमें ये बदमाश भागे हुए थे, इनके साथ छतारी पुलिस की मुठभेड़ हुई, जिसमें अली हसन और मुनसैद, जो क्रमशः थाना पहासू और खुर्जा देहात बुलंदशहर के रहने वाले हैं, ये क्रॉस फायरिंग में घायल हुए। इनके कब्जे से तमंचे, कारतूस, प्रतिबंधित गोमांस, गड़ासे, छुरे, रस्सी आदि उपकरण बरामद किया गया है। इस तरह पांच कुख्यात गो कशी करने वाले अपराधी गिरफ्तार हुए हैं और इनके कब्जे से कार बरामद हुई हैं दो, असलहे पर्याप्त मात्रा में बरामद हुए हैं, प्रतिबंधित गोमांस बरामद किया गया है। इनका गैंग लीडर अलीगढ़ का रहने वाला है और आस पड़ोस के जनपदों में इसी तरह गोकशी की घटना करके व्यावसायिक और व्यापारिक लाभ के लिए ये कृत्य कर रहा था।